जैसे ही आप स्कूल या कॉलेज में एनसीसी में ज्वाइन होते हैं तो आपको कुछ इस प्रकार का यूनिफॉर्म दे दिया जाता है, ncc dress, और इसको पहनने का नियम समझा दिया जाता है। इसके बाद एनसीसी के कुछ खास अवसर जैसे drill competition, honour guard, piloting, ETC events में एनसीसी का सेरेमोनियल ड्रेस का उपयोग किया जाता है। तो मैंने अपना पिछले वीडियो में यही बताया था कि ncc ceremonial dress में कौन-कौन सी एसेसरीज यूज़ होती हैं, उनका नाम क्या है और कैसे पहनते हैं। तो उस वीडियो के नीचे कैडेट्स ने कमेंट किया था कि सर ncc combat uniform के बारे में बताओ। तो आज के इस वीडियो में हम लोग इसी टॉपिक पे डिस्कशन करेंगे कि एनसीसी का कॉम्बैट यूनिफॉर्म क्या होता है, कौन इसको पहन सकते हैं और इसको पहनने के लिए किन-किन बातों का ध्यान रखना होता है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सभी को जय हिंद। आज हम लोग बात करेंगे ncc combat uniform के बारे में। तो ncc combat uniform का यूज़ सिर्फ एसडी कैडेट्स को होता है, जेडी कैडेट्स को इसका कोई काम नहीं होता। एसडी कैडेट्स को इसका काम सिर्फ और सिर्फ नेशनल कैंप्स में होता है, जैसे army attachment camp, IMA, OTA camp और टीएससी। टीएससी में सभी सब्जेक्ट्स कवर होते हैं। और वाईईपी, वाईईपी में हो सकता है कि वहाँ से यूनिफॉर्म मिले, बट ऐसा रूल हर बार चेंज होता रहता है। ठीक है, ये जो यूनिफॉर्म होती है इसको आपको अपने यूनिट से इशू करानी होती है और कैंप ख़त्म होने के बाद उसे वापस रिटर्न करना होता है। लेकिन कुछ कैडेट्स ऐसे होते हैं जो अपना एनसीसी खाकी यूनिफॉर्म सिलवाते हैं, उसके साथ ही साथ अपना कॉम्बैट यूनिफॉर्म सिलवा लेते हैं, तो आपको ऐसा नहीं करना है। अब ncc combat uniform से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट बातें, जैसे इसके साथ जो हम अपना बैरेट पहनते हैं ग्रीन कलर का, तो उसमें हैकल नहीं लगता। नेम प्लेट की जगह पर यहाँ येलो बाउंड्री वाला कपड़े का नेम प्लेट आ जाएगा और इसमें साइड बैच लगाने की ज़रूरत नहीं होती, इसमें लाइन एंड भी नहीं लगता और इसमें ऑफिसर्स बेल्ट नहीं पहनते, इसमें हम वेब बेल्ट पहनते हैं। और अगर आपका जो पेंट है उसमें इलास्टिक लगा हुआ है तो आपको एंकलेट लगाने की ज़रूरत नहीं है, और अगर नहीं लगा है तो डीएम शू के साथ आपको एंकलेट लगाने की ज़रूरत है कॉम्बैट यूनिफॉर्म में। तो बस इतना ही था कॉम्बैट यूनिफॉर्म से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन। इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ। जय हिंद।